Research design, देखिए research design को समझने से पहले डिज़ाइन क्या होता है समझिए। आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी आप सपोज करिए कि आप नया मकान बनवाने जा रहे हो या फिर आप किसी बिल्डर को देखते होंगे तो वो क्या करते हैं, वो अपना नक्शा जो है पहले बनवाते हैं। नक्शा बनवाने का मतलब क्या होता है कि वहाँ पे वो एक ब्लूप्रिंट तैयार करते हैं, एक डिज़ाइन तैयार करते हैं जहाँ पे वो बताया जाता है कि किस तरीके से जो है मेन गेट कहाँ पे होगा, रूम कहाँ पे होगा, ड्राइंग रूम कहाँ पे होगा, वॉशरूम किधर होगा, और जो सीढ़ियाँ होंगी ऊपर जाने के लिए वो कहाँ होंगी, दरवाजे कहाँ पर लगेंगे, ईस्ट फेसिंग है, साउथ फेसिंग है, ये पूरी डिटेल जो है उस पूरे नक्शे में दी जाती है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, डिज़ाइन कहते हैं। डिज़ाइन मतलब क्या हो गया, डिज़ाइन मीन्स से प्लान और ड्राइंग और ब्लूप्रिंट। ये क्या है, एक प्लान है, एक ड्राइंग है, एक ब्लूप्रिंट है कि कैसे और किस तरीके से घर बनेगा और किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट वहाँ पे पड़ सकती है। तो इसी तरीके से जब रिसर्च कंडक्ट किया जाता है तो वहाँ पे भी डिफरेंट स्टेप्स परफॉर्म किए जाते हैं, डेटा कलेक्शन के टेक्निक्स यूज़ किए जाते हैं, Sampling टेक्निक्स यूज़ किए जाते हैं, Sample साइज चूज़ किया जाता है। तो वो क्या होगा उसकी जो प्लानिंग की जाती है ना कि कैसे डेटा कलेक्ट करना है, कहाँ से डेटा कलेक्ट करना है, कौन सा टेक्निक यूज़ करना है, उसकी जो प्लानिंग करते हो आप, तो वही चीज़ research design कहलाती है। तो डिज़ाइन क्या है, design produce to show the look and function और working of a building और समथिंग एल्स। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो नक्शा होता है, जो डिज़ाइन होता है, वो ये शो करता है कि किस तरीके से अगर कोई प्रोडक्ट बनेगा तो वो कैसे दिखेगा, कैसे उसके फंक्शंस होंगे, क्या उसमें रिक्वायरमेंट्स होंगी, कैसे उसकी वर्किंग होगी, वो सारी चीज़ों को आउटलाइन करता है, वो शो करता है। तो सिमिलरली जो research design होता है कि रिसर्च कैसे कंडक्ट करना है, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, कितना टाइम चाहिए होगा, कितना फा-, फाइनेंस चाहिए होगा, कौन सा टेक्निक यूज़ होगा, कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ होगा, वो सारी चीज़ों को क्या करता है, वो प्लान करता है, ब्लू प्रिंट प्रोवाइड करता है। तो that is called research design. Clear. तो research design क्या हो गया, research design is a blueprint of collection, measurement and analysis of data, कि किस तरीके से डेटा कलेक्ट करना है, कैसे उसको मेजर करना है, कैसे एनालाइज करना है, कैसे रिपोर्ट प्रिपेयर करना है, ये पूरा जो है उसका ब्लूप्रिंट दिखाता है research design. It is the conceptual structure within which research is conducted. तो ये क्या है, ये एक आपको जो है फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर देता है, कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर बना के दे देता है कि और उसी के अकॉर्डिंग जो है आप क्या करते हो, आप जो है अपना रिसर्च कंडक्ट करते हो। तो अकॉर्डिंग टू विलियम जिकमंड, इन्होंने इसको डिफाइन किया, क्या कहा कि research design is defined as a master plan specifying the method and procedure for collecting and analysing the needed information. तो जिस भी पर्पस के लिए, जिस भी ऑब्जेक्टिव के लिए जो है आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो, एनालाइज करते हो, तो उसमें कौन सा मेथड होगा, कौन सा प्रोसीजर होगा, क्या स्टेप्स होंगे, वो सारी चीज़ों को क्या करता है, उसका एक मास्टर प्लान होता है। तो उसी को क्या कहते हैं, research design कहते हैं। क्लियर। तो it helps to decide upon issues like what, when, where, how much, by what means etcetera with regards to research study. तो research design क्या है भाई, डिज़ाइन है ना, तो ये आपको बताएगा कि कहाँ हो रहा है, क्या हो रहा है, कब हो रहा है, कैसे हो रहा है, कौन कर रहा है, किस जरिए जो है वो होगा। अब रिसर्च में आपको डेटा कलेक्ट करना है तो डेटा किससे कलेक्ट करना है, डेटा किस इंस्ट्रूमेंट से कलेक्ट करना है और डेटा कब कलेक्ट करना है, ये पूरा आपको research design बता देगा।
एनालिसिस करना है डेटा का तो एनालिसिस का कौन सा टेक्निक होगा, आपको डेटा को ग्राफिकली प्रेजेंट करना है तो बार चार्ट यूज़ करोगे, हिस्टोग्राम यूज़ करोगे या फिर पाई चार्ट यूज़ करोगे, ये आप जो है Research Design में बता देते हो। तो दैट इज Sampling टेक्निक है तो Probability Sampling टेक्निक यूज़ करोगे, Non Probability Sampling टेक्निक यूज़ करोगे, ये आप Research Design में आप बताते हो। Sample साइज कितना होगा, तो ये सारी चीज़ें क्या है, Research Design आपको जो है उसके लिए एक आउटलाइन, एक जो है कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क आपको जो है प्रोवाइड कर देता है। Clear. Research Design provide outline about what the researcher is going to do. Clear. तो Research Design क्या है, वो आपको ये बताता है कि रिसर्चर जो है वो क्या करने वाला है इस रिसर्च में। जैसे location where study will be conducted, यानी कि कहाँ पे स्टडी जो है कंडक्ट की जाएगी। नेचर ऑफ डेटा रिक्वायर्ड, किस टाइप का डेटा आपको रिक्वायरमेंट होगी। Sample डिज़ाइन कौन सा यूज़ किया जाएगा। टाइम पीरियड जो चाहिए वो कितना चाहिए, एक साल, दो साल, तीन साल। From where data will be collected, उस रिसर्च को कंडक्ट करने के लिए डेटा कहाँ से कलेक्ट किया जाएगा। कौन सा टेक्निक यूज़ किया जाएगा डेटा कलेक्शन के लिए, यानी Questionnaire या इंटरव्यू या फिर observation. Method of data analysis क्या होगा, आप एनोवा करोगे या टी टेस्ट करोगे, एफ टेस्ट करोगे, हाइपोथेसिस टेस्टिंग कैसे करोगे, डेटा रिप्रेजेंट कैसे करोगे, और वहीं पे Type of Report प्रिपरेशन, कौन से टाइप का रिपोर्ट आप जो है बनाओगे। तो ये सारी चीज़ों को जो है क्या करते हैं, आप प्लानिंग करते हो और उसी को क्या कहते हैं, Research Design कहते हैं। क्लियर। तो Research Design ओवरऑल आप बात करें तो कुछ नहीं है, ये एक ब्लूप्रिंट है, एक प्लान होता है कि किस तरीके से रिसर्च को कंडक्ट करना है, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट उसमें होने वाली है और कौन टास्क कौन परफॉर्म करेगा। तो पूरा एक नक्शा होता है कि किस तरीके से रिसर्च को कंडक्ट करना है। क्लियर। अब बात कर लें कि feature of good research design, एक अच्छा Research Design क्या की क्या क्वालिटीज़ होती हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि जो Research Design है वो ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए उसमें, यानी कि जो ऑब्जेक्टिव है रिसर्च का उसके अकॉर्डिंग जो है Research Design बना है। Research Design का यूज़ करके आप जो है अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पा रहे हो। रिलायबिलिटी, यानी कि जो भी डेटा वहाँ पे आप यूज़ कर रहे हो, जो भी टेक्निक या इंस्ट्रूमेंट्स आप यूज़ कर रहे हो वो रिलायबल हो, भरोसेमंद हो, उस पर ट्रस्ट किया जा सके। वो ये नहीं कि कंसिस्टेंसी होनी चाहिए उसमें, ये नहीं कि आज आप जो है कुछ और रिपोर्ट शो कर रहा है, कल कुछ और रिपोर्ट शो कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। वैलिडिटी, यानी कि जो चीज़ आप जो है फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हो उसी से रिलेटेड वहाँ पे कंटेंट है, वैलिड होना चाहिए। क्लियर। वहीं पे नेक्स्ट है सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन, जो डिज़ाइन है, Research Design है, वो सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहिए रिसर्च कंडक्ट करने को लेकर। अब आपने जो है Research Design बना दिया, उसमें डेटा टेक्निक को आपने बताया नहीं कि डेटा को कलेक्ट कैसे करना है, ये आपने बताया नहीं, तो ये क्या है, ये गलत हो गया, फिर वो एक अच्छा Research Design नहीं हुआ। तो सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहिए Research Design. फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि आप सपोज करें कि आप जो है Research Design बना लिए, उसके बाद फिर आप जो है अपना काम करना स्टार्ट कर देते हो, रिसर्च कंडक्ट, कंडक्ट करना स्टार्ट कर देते हो, लेकिन अचानक से आपको लगता है कि नहीं, हमें जो डेटा कलेक्शन का इंस्ट्रूमेंट था, जो हमने Questionnaire डिसाइड किया था, अब हमें जो है, अ, इंटरव्यू और फिर ऑब्जर्वेशन मेथड का भी यूज़ करना चाहिए, तो वहाँ पे आप उसको चेंज कर सको, तो फ्लेक्सिबिलिटी होना चाहिए। And last but not least that is lack of error, यानी कि जो Research Design है वहाँ पे कोई भी बायसनेस नहीं होना चाहिए, कोई भी एरर नहीं होना चाहिए। तो ये एक अच्छा गुड Research Design होगा। अब बात कर लें कि यूजेस की, तो एक अच्छा गुड Research Design का यूज़ क्या है? तो बट ऑब्वियसली बात है कि पहला इंपॉर्टेंट यूज़ क्या है कि it helps the researcher to complete the objective of the study in a given time period, यानी कि जो भी टाइम पीरियड दिया गया है उसमें जो है वो अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकता है रिसर्चर, यानी कि हेल्प करता है। भाई डिज़ाइन आपने बना लिया, अब आप उसको उसके अकॉर्डिंग जो है परफॉर्म करते चले जाइए, आपको कुछ करने की सोचने की जरूरत ही नहीं है। Facilitate getting the best solution for the research problem, तो ये क्या है, ये रिसर्चर को हेल्प करता है कि वो जो है बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन जो है वो रिसर्च प्रॉब्लम को फाइंड आउट कर सके। It help the researcher to complete all the task even with limited resources in a better way. तो Research Design आप बना लेते हो, जब आप नक्शा तैयार कर लेते हो तो आपको क्या है, आपको जो है आसानी होती है कि आप कम रिसोर्स में भी जो है अपने टास्क को कंप्लीट कर सको एक अच्छे तरीके से। नेक्स्ट है दैट इज रिड्यूस कॉस्ट। आप जब डिज़ाइन बना लेते हो तो वहाँ पे आपको जो फालतू खर्चे होते हैं वो आपका बच जाता है, और ये जो है रिसर्चर को एक डायरेक्शन प्रोवाइड करता है कि आपको कब कहाँ कैसे क्या करना है। क्लियर? तो एक अच्छा गुड Research Design है तो आपको ये सारी चीज़ें उससे बेनिफिट होती हैं। तो जो ये Research Design है ये ब्रॉडली तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। Research design is mainly classified into three categories, exploratory research design, descriptive research design and experimental research design, जिसको हम कॉजल Research Design भी कहते हैं या कॉजल रिसर्च स्टडीज़ भी कहते हैं। वहीं पे एक्सप्लोरेटरी Research Design को हम फॉर्मुलेटिव रिसर्च भी कहते हैं। देखिए एक्सप्लोरेटरी का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे आप डेटा को एक्सप्लोर करते हो, यानी कि कोई कॉन्सेप्ट है, कोई चीज़ है जिसके बारे में आपके पास नॉलेज नहीं है या फिर कोई उस पर कभी कोई रिसर्च हुआ ही नहीं है, तो आप उसके बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालना चाहते हो तो आप क्या करते हो, एक्सप्लोरेटरी Research Design यूज़ करते हो। एक्सप्लोर करना यानी कि किसी चीज़ के बारे में और ज़्यादा नॉलेज आपको हासिल करना है। डिस्क्रिप्टिव Research Design क्या हो गया कि ये आपको डिस्क्राइब करता है किसी सिचुएशन को, किसी फैक्ट को, किसी चीज़ को, वो क्या करता है, डिस्क्राइब करता है कि क्या है, क्यों है, कैसे है। क्लियर, क्या है, कैसे है, कोई एक्सीडेंट हुआ तो कहाँ हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, ये चीज़ बताता है डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्राइब करता है सिचुएशन को। वहीं पे एक्सपेरिमेंटल Research Design क्या है, ये कॉजल रिसर्च होता है, यानी कि क्यों हुआ, अगर कोई चीज़ घटी तो वो क्यों हुई है, उसके पीछे रीजन फाइंड आउट करता है एक्सपेरिमेंटल Research Design. कॉजल यानी कि कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप यहाँ पे होता है। क्लियर, तो इसको हम फर्दर अलग वीडियो में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। Wish you all the best, keep watching.